राम राम भाइयों, Gurjars News में आपका स्वागत है और आज हमारे साथ हैं बी एस बैंसला, जो कि अखिल भारतीय गुर्जर महासभा के महासचिव हैं और आरएसएस सर्विसेज में भी काम कर चुके हैं। आज उनसे जानने की कोशिश करेंगे उनके जीवन के सफ़र के बारे में और अखिल भारत गुर्जर महासभा की क्या फ्यूचर प्लानिंग है, उन सब के बारे में भी इनसे बात करेंगे। बैंसला साहब, आपका Gurjars News में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, आपका धन्यवाद। आभारी हूँ, आपने मुझ तक पहुँचने की कोशिश की, इसके लिए मैं आपका बहुत आभारी हूँ तहे दिल से। और मैं एक छोटे से गांव से निकल के, मेरा पूर्वजों का तो करौली से निकास था क्योंकि बैंसलों का पुराना गांव बारह गांव हमारा वहीं से था, लेकिन मेरे बाबा साहब जो है भरतपुर ज़िले की बयाना तहसील में, ग्राम बड़ौदा तहसील बयाना में आता है, जहां मेरा जन्म हुआ। और मैं एक बहुत ही सिंपल परिवार में मैंने जन्म लिया और मैंने जब से होश संभाला, दसवीं तक मैंने भरतपुर में ही शिक्षा ग्रहण की और उसके बाद में मैं जयपुर आ गया था। और जयपुर में मैंने आके अपनी स्नातक किया राजस्थान विश्वविद्यालय से। उसके बाद मैंने एमए किया पॉलिटिकल साइंस में और मैं एलएलबी विधि जो सायकालीन लॉ कॉलेज है राजस्थान विश्वविद्यालय का, उससे मैं एलएलबी किया। इसी के साथ में मैं अपनी समाज की संस्था में अखिल भारतीय गुर्जर महासभा में जो है 2003 में संस्था के अंदर जुड़ा और मुझे एज ए राष्ट्रीय सचिव इस महासभा में काम करने की जिम्मेदारी मिली। मेरे अंदर जुनून था और एक इच्छा थी, शौक़ था। जिस तरह से किसी को बीड़ी पीने का शौक़ होता है, किसी को कुछ करने का होता है, मुझे समाज का काम करने का शौक़ था और उसी शौक़ के नाते मैं इस महासभा में जुड़ा एज ए राष्ट्रीय सचिव मेन बॉडी में, मेन इकाई के अंदर। और उसके साथ ही मैं थोड़े ही समय बाद मेरी कुछ योग्यता, कुछ क्वालिटी उनको लगी, क्योंकि उस समय में प्रदेश की शासन सचिवालय की राजस्थान की सरकार के गृह मंत्री थे गुलाब चंद कटारिया जी। राजस्थान सरकार में वसुंधरा जी की मुख्यमंत्री थी, उनके कार्यकाल में गृह मंत्री गुलाब चंद कटारिया साहब के, मैं उनके विशेष सहायक थे, उनका मैं निजी सहायक के रूप में अपना राजस्थान सचिवालय सेवा में भी मैं सर्विस दे रहा था। और उसी सर्विस में मुझे एक मैगजीन प्राप्त हुई गुर्जर महासभा की दिल्ली से। उस मैगजीन जो हमारे मंत्रालयों के कार्यालय में आती थी, उससे मुझे जुड़ने का मौका इस महासभा से मिला। तो मुझे एज ए राष्ट्रीय सचिव उन्होंने 2003 में अपॉइंट किया और उसके बाद मैंने अनवरत कभी मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा। समाज की संस्था के लिए मैं अपनी सर्विस का होता हुआ भी, क्योंकि पंद्रह लगभग पंद्रह साल मैंने शासन सचिवालय में सर्विस की। राजस्थान संयुक्त कर्मचारी छत्तीस बिरादरी के कर्मचारी संगठन का स्टेट का वाइस प्रेसिडेंट रहने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, जो आज तक अनवरत हूँ, क्योंकि नौकरी मैं नहीं रहने के बाद भी, रिटायर भी होने के बाद भी लोगों को कर्मचारी संगठन में काम करने की ऐसी संभावनाएँ संवैधानिक होती है। तो मैं आज भी उसमें स्टेट का वाइस प्रेसिडेंट छत्तीस बिरादरी का कर्मचारी यूनियन का अभी भी मेरी सहभागिता निभाता रहता हूँ। लेकिन सर्विस के साथ साथ मैं महासभा में काम करना चूँकि मैंने चालू किया तो मुझे 2003 में जोड़ने के बाद लगभग मुझे दो तीन साल के बाद ही एज ए मेरा कुछ काम उनको अच्छा लगा होगा तो मुझे जनरल सेक्रेटरी के पद पर प्रमोन्नत किया। उस समय मौजूदा राष्ट्रीय अध्यक्ष पी के अन्ना पाटिल थे और हमारे राष्ट्रीय महामंत्री और कार्यकारी अध्यक्ष कह सकते हैं तो रामशरण भाटी थे। उस टाइम मुझे राष्ट्रीय महासचिव बना दिया गया। उसके बाद जब उनका निधन हुआ, उनके साथ मैंने बहुत कई साल काम किया। महाराष्ट्र में, यूपी में, दिल्ली में, हिंदुस्तान के लगभग कई प्रदेशों में जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और समाज के कार्यक्रमों में उन बड़े महान आज विभूति जो आज मौजूद नहीं है इस दुनिया में, उन लोगों का संरक्षण प्राप्त हुआ और उनके साथ रह करके मैं इस महासभा में कुछ काम करना सीखा और उसी की नीति के तहत उन्हीं की रीति नीतियों को देखते हुए मैं आगे बढ़ता रहा और समाज के काम में अपनी तन्मयता के साथ लगा रहा। उसके बाद जब रामशरण भाटी राष्ट्रीय अध्यक्ष बने पुष्कर की धरती पर, क्योंकि हमारा अंतर्राष्ट्रीय तीर्थ पुष्कर है और पुष्कर में राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हमेशा से होता आया है। रामशरण भाटी जी का भी सिलेक्शन जब दीप अन्ना पाटिल साहब का शरीर पूरा हो गया तो उनके निधन के बाद में उनको भी राष्ट्रीय अध्यक्ष की नियुक्ति पुष्कर में की गई थी। उसी के बाद में मैंने अपने उनके कार्यकाल में भी उन्होंने भी मुझे एज ए राष्ट्रीय महासचिव भी अपनी टीम में जगह दी और बाकायदा मुझे 2011 में उन्होंने ग्यारह क्या लगभग चौदह में, क्योंकि चौदह में उनका निधन हुआ, ग्यारह में भी मैं महासचिव था, लेकिन रामशरण भाटी ने भी मुझे उनके बाद में अपनी कमेटी में राष्ट्रीय महासचिव रखा। और क्योंकि मैं इस संस्था का जो उन्होंने जिस समय भी रजिस्ट्रेशन किया, मैं संस्था का फाउंडर मेंबर भी हूँ।
अच्छा।
यस, फाउंडर मेंबर हूँ, क्योंकि जो रजिस्ट्रेशन में जिन लोगों का नाम और इनकी आईडी लगती है तो वो भी मैं एक सौभाग्य से मैं उसमें भी फाउंडर मेंबर की हैसियत में हूँ। यानी कि संस्था की जो रजिस्ट्रेशन की फाउंडर मेंबरशिप है उसमें भी मेरी आईडी लगी हुई है, तो उसमें भी एक फाउंडर मेंबर की हैसियत से मैं सदस्य हूँ, जिसमें दस बारह लोग होते हैं पूरे देश के, उसमें भी मैं एक सदस्य हूँ।
जहाँ एक सवाल ये है बीच में कि जब पीके अन्ना पाटिल साहब थे तब अखिल भारत गुर्जर महासभा काफ़ी अच्छा काम कर रही थी। ऐसा जहाँ भी हम समाज की जगह जाते हैं सब लोग यही बोलते हैं, लेकिन उनके जाने के बाद कुछ धीरे धीरे अखिल भारत गुर्जर महासभा का काम थोड़ा कम हो गया। उसके बारे में आपका क्या कहना है?
मैं आपसे अमित भाई एक ही बात कहना चाहता हूँ। देखिए, जिस तरह से हम रोड में चलते हैं तो कहीं उतार आता है, कहीं चढ़ाव आता है, कहीं ढलान आता है, कहीं चढ़ाई आती है। हमको गाड़ी पे जब चलते हैं तो हमको चढ़ाई और उतार के सामना करना पड़ता है। उसी तरह से जो व्यक्ति किसी चीज़ का नेतृत्व करता है, चाहे वो राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में हो, चाहे वो किसी भी सरकार के रूप में हो, चाहे किसी पार्टी के अध्यक्ष के रूप में हो, वो व्यक्ति जब काम करता है तो उसकी क्षमता पर निर्भर करता है कि वो व्यक्ति कितना काम अपनी सेना से, अपनी टीम से ले सकता है। और अपनी टीम के पीके अन्ना पाटिल साहब स्वयं ऐसे व्यक्तित्व के धनी थे कि आज हम उनको आज नहीं है, लेकिन उनके त्याग और तपस्या और उनकी जो समाज की इस महासभा के लिए जो योगदान है, जितने शब्द हों वो शब्दों की कमी है।
जी।
क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर इस महासभा में राष्ट्रीय अध्यक्ष 1908 से लेके आज दिन तक बहुत सारे लोग हुए, लेकिन पीके अन्ना पाटिल का स्वर्णिम काल था।
जी।
और उसको स्वर्णिम काल क्यों कह रहा हूं? क्योंकि अच्छी बात को कहने में कहीं कभी से झिझकना नहीं चाहिए, बेबाक बोलना चाहिए। उनके कार्यकाल में भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर जो उत्तर प्रदेश से आते थे, उत्तर प्रदेश की धरती से आते थे, उनके बड़े अजीज दोस्त थे। उन्होंने उनको भारत का गृह मंत्री बनने का ऑफर दिया। उनके हमजोली जिगरी दोस्त थे। उनके छोटे से बुलावे बुलावे पर भारत के प्रधानमंत्री उनकी एक छोटी सी तहसील शाहदा में पहुंच जाते थे उद्घाटन करने के लिए शुगर मिल और सूत मिलों का। और उनके उनके जिगरी दोस्त होने के नाते उन्होंने कहा कि अन्ना साहब, मैं आपको, मैं गृह मंत्री का जिम्मेदारी भारत सरकार में देना चाहता हूं। उन्होंने कहा, आज के जमाने में ऐसा अमित भाई कोई देखने को नहीं मिलेगा उदाहरण दुनिया में, हिंदुस्तान के अंदर नहीं, कहीं भी नहीं मिलेगा, मैं तो कहता हूं। उन्होंने कहा कि मुझे हिमाचल और जम्मू कश्मीर के मेरे गुजर के लिए एसटी का आरक्षण चाहिए प्रधानमंत्री जी, मुझे गृह मंत्री पद नहीं चाहिए आपका।
अच्छा।
अस्वीकार किया गृह मंत्री का पद। ये अनछुए पहलू हैं जिसको हिंदुस्तान में कोई चैलेंज कर दे, बड़े से बड़े दिग्गज मेरे से सीनियर लोग बहुत बैठे हैं संस्था में जिन्होंने काम किया है, लेकिन ये बिल्कुल कड़वा सच है। अमित भाई, भारत के गृह मंत्री का पद स्वीकार नहीं किया। उन्होंने कहा मुझे मेरे दो राज्य के गुजरों को एसटी का आरक्षण दे दो, मेरे लिए सबसे बड़ा गृह मंत्री पद यह है। और उन्होंने ऐसा ही किया। चंद्रशेखर जी के ही जब प्रधानमंत्री काल में उन्होंने हिमाचल और जम्मू कश्मीर के गुजर को एसटी का आरक्षण दिया, जिसके कारण आज हमारे देश के प्रदेश के कई राज्यों में हमारे कलेक्टर एसपी जो बैठे हुए हैं आईएएस, उस एसटी की कैटेगरी में बन के हमारे प्रदेश में भी हैं। चाहे जम्मू कश्मीर के कई बच्चे हमारे यहाँ राजस्थान में अभी आईएएस बने बैठे हैं, हिमाचल के भी बेटे हमारे राजस्थान की धरती में आईएएस बने बैठे हैं।
तो उनके बाद दोबारा क्यों नहीं आ पाया ऐसा अध्यक्ष?
मैं वही कहना चाह रहा हूं, वो जब तक रहे बत्तीस साल तब तक कोई अध्यक्ष बनने के लिए अपना नाम अपनी गर्दन आगे नहीं करता था, क्योंकि वो ऐसे व्यक्तित्व के धनी थे, निर्विरोध अध्यक्ष बनते थे। कोई व्यक्ति आज तक ये नहीं कहता था कि मैं भी अध्यक्ष का उम्मीदवार हो सकता हूं। क्यों? क्योंकि उनके अलावा कोई इनकी जो विरोध, कई लोग जैसे होते हैं ना कि मैं भी अध्यक्ष बनना चाहता हूं, मैं भी बनना चाहता हूं, मैं भी बनना चाहता हूं, हर आदमी की इच्छा तो सबकी होती है, लेकिन वो क्षमता, वो काम, वो तन मन धन अर्पण, वो सारी संस्था के लिए जो अन्ना पी के पाटिल का था, करोड़ों रुपए का फंड उन्होंने सभा के लिए खड़ा करने के लिए की दिया, चाहे वो भवन का निर्माण हो, चाहे मैगजीन की शुरुआत हो, चाहे गुर्जर कोऑपरेटिव थ्रिफ्ट सोसाइटी हो जो, और हम उसी बात को लेकर के पीके अन्ना पाटिल साहब चले, रामशरण भाटी जी चले, उसके बाद हम उनके साथ फॉलोअर कर कंटिन्यू महासभा में हम काम करते आए। मैंने जैसा आपको कहा कि 2003 से लेकर आज तक लगातार मैं करता आया, फाउंडर मेंबर भी इस संस्था का हूं, मैं इसकी रीति नीति को भली भांति परिचित हूं। जो लोग आज कोई कुछ बात करता है उनको लगता है कि आज बच्चू सिंह बैसला राष्ट्रीय महासचिव संगठन कैसे हो गया, संगठन की सर, संरचना करने का ये कार्य मेरे हाथ में कैसे आ गया, लेकिन वो ये नहीं देखते कि मैंने इसमें 18 साल जो जीवन के दिए हैं वो समय भी एक समय होता है जिससे मैंने कितना सीखा उन बुजुर्गों से, उन हमारे आदरणीय जो लोग हैं जिनके साथ में रह के। और उसके बाद में क्या हसर हुआ, किस तरह के लोगों ने अपना इसको ऐसा समझ लिया जैसे घर की संस्था हो गई, हमारे घर की दुकान है, हमारे नाना की, हमारे दादा की है, नाना ने हमको दे दी, मामा ने हमको दे दी, अब हम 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 भी ऐसे ही चलाएँगे इसको।
तो इसकी वजह से डिवीज़न भी बहुत हो गए हैं।
सिर्फ़ इसी कारण डिवीज़न बहुत ज़्यादा नहीं है। महासभा का डिवीज़न कोई नहीं है, महासभा आज भी वही है, महासभा वही पवित्र स्थान है, महासभा वही नाम है, सब कुछ एवरीथिंग वही है। कुछ गिने चुने व्यक्ति हैं जो निजी स्वार्थों के कारण जिन्होंने महासभा का नाम खराब करने का असफल प्रयास किया है।
तो आपकी क्या
लेकिन मैं आपको एक छोटी सी बात इसी पे एग्जाम्पल देना चाहता हूं कि आपका न्यूज़ चैनल है गुर्जर न्यूज़, इसी तरह और भी न्यूज़ चैनल है, समाज के पत्रकारिता में बहुत से लोग हैं। आप अच्छा काम करेंगे अमित भाई तो देश में आपके नाम को रोकने से कोई हिम्मत, किसी की हिम्मत नहीं है कि आपके चैनल को गुर्जर न्यूज़ की अहमियत को कोई नहीं पहचाने।
जी।
आपके प्रतिस्पर्धा में कोई भी व्यक्ति, दो आदमी भी खड़े होकर कह सकते हैं मैं भी साहब न्यूज़ चैनल चलाता हूं, लेकिन उस न्यूज़ की विश्वसनीयता, उस न्यूज़ के काम करने का तरीका धरातल पर क्या है, उसमें और आप में जब कंपैरिजन होगी तो आपको पता लगेगा सच्चाई में दूध का दूध पानी का पानी पता होगा कि वास्तव में अमित राणा गुर्जर न्यूज वाकई में हिंदुस्तान के गुर्जर समाज की आवाज है और बाकी तो केवल नाम मात्र है।
जी। बिल्कुल। जी। आपकी क्या प्लानिंग है उस डिवीज़न को खत्म करने की और गुर्जर महासभा को आगे बढ़ाने की? आप किस किन बिंदुओं पर काम करेंगे?
अमित भाई, मैं पूरी तरह से संगठन का गठन हो चुका है।
जी।
पीके अन्ना पाटिल साहब के बाद में राष्ट्रीय वरिष्ठ कार्यकारी अध्यक्ष दीपक पुरुषोत्तम पाटिल, उससे उसके बाद में सॉरी अन्ना पी के पाटिल साहब के बाद में वरिष्ठ कार्यकारी अध्यक्ष लक्ष्मीचंद चेची थे, लेकिन लक्ष्मीचंद चेचा जी का स्वास्थ्य खराब हो गया और वो बेड पे आ गए और उनके बाद जो सेकंड कार्यकारी अध्यक्ष थे वो रामशरण भाटी थे।
जी। जी।
तो मैं आपको निवेदन करना चाहता हूँ, महासभा की जो रीति चली आ रही है बरसों से, जो मैंने जब से होश संभाला देखा मैंने जब से इस संस्था में, वरिष्ठ कार्यकारी अध्यक्ष को ही अगला राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना जाता है।
ठीक है।
आउटर व्यक्ति को कभी आज तक नहीं चुना गया है, ऐसा इसका प्रावधान रहा है।
जी।
चाहे ये कह दो कि संविधान में लिखित में हो या वैसे जनरल हो, लेकिन ये वरिष्ठ कार्यकारी अध्यक्ष ही व्यक्ति अगला राष्ट्रीय अध्यक्ष का हकदार होता है।
हम्म। ठीक है।
तो कार्यकारी अध्यक्ष पी के अन्ना पाटिल का निधन हुआ तो लाइन में सेकंड नंबर रामशरण भाटी जी आते थे।
ठीक है।
तो रामशरण भाटी जी खड़े थे तो उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया। बीच में हालांकि कुछ और व्यक्तियों ने भी कोशिश की कि हम बनना चाहते हैं, जैसे रामशरण भाटी का नाम आया तो कुछ और व्यक्ति भी बनना चाहते थे, उनका मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन उनको यू टर्न लेना पड़ा क्योंकि सारी सभा के लोग रामशरण भाटी के साथ खड़े हुए तो पुष्कर में डिसीजन रामशरण भाटी का अध्यक्ष की घोषणा हुई पुष्कर के मन से।
हम्म। ठीक है। हाँ। ठीक है।
इसी तरह रामशरण भाटी के निधन के बाद सीनियर मोस्ट व्यक्ति पीके अन्ना पाटिल, जो बत्तीस साल इस सभा के अध्यक्ष रहे, जिनका इतना बड़ा योगदान था कि देश में उनके योगदान को कोई भुला नहीं सकता है, उन्हीं के बेटे दीपक पुरुषोत्तम पाटिल वरिष्ठ कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में खड़े थे पायदान पर।
जी।
सेकंड पायदान पर रामशरण भाटी के बाद दूसरा व्यक्ति कोई नहीं था।
हम्म। जी।
दूसरा कोई भी व्यक्ति थे वो पहले थे, उसके बाद बाहर निकल गए थे।
हम्म।
लेकिन उन्होंने क्या सोचा कि यार हम अब हमें मौका मिल जाए तो अभी सही।
हाँ।
तो इस तरह की कईयों की लालसा होती है, उसको हम किसी को क्रिटिसाइज नहीं करते, बट लेकिन इन जनरल जो सिस्टम की बात है, सिस्टम में दीपक पुरुषोत्तम पाटिल खड़े थे और जैसे ही उनका ब्लैंक हुआ, जो खाली स्थान था, तो हमारे एक पदाधिकारी, पूर्व महासचिव, हमने जिनको पांच वर्ष के लिए निष्कासित भी कर दिया इस महासभा से, पुष्कर के अधिवेशन में, क्योंकि पुष्कर में राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हुआ, उस दिन उनका निष्कासन भी कर दिया, क्योंकि संगठन विरोधी कार्य और संगठन के खिलाफ और धन का भी हिसाब नहीं देना, दुरुपयोग करना, उन सब बातों को लेकर उनका निष्कासन भी किया पांच वर्ष के लिए हमने।
हाँ, ठीक है। हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
वो उन्होंने क्या किया कि ना राष्ट्रीय अध्यक्ष से पूछा, और जब वरिष्ठ कार्यकारी अध्यक्ष जो व्यक्ति होता है उससे पूछ के ही कोई डिसीजन किया जाता है।
हम्म।
रामशरण भाटी साहब की तेरहवीं के दिन ही आनन फानन में चार आदमियों ने मिलके कोई राष्ट्रीय कमेटी से चर्चा नहीं की और कार्यभार किसी जूनियर व्यक्ति को दे दिया गया।
हम्म। अच्छा।
जहां से शुरुआत हुई इस व्यवस्था की। मैं आपको बिल्कुल टू the fact बात बता रहा हूं, कोई व्यक्ति बनावटी बात कर सकता है, क्योंकि मैं संस्था से अठारह साल से जुड़ा हूं, मैंने एक एबीसीडी जिसे कह सकते हैं, मुझे इसकी एबीसीडी पता है।
जी। हम्म। जी।
कोई व्यक्ति मुंहजबानी कुछ भी बात करे, उन्होंने कार्यभार का चार्ज दे दिया एक जूनियर व्यक्ति को, जो एक प्रदेश का अध्यक्ष होते हुए राष्ट्रीय कार्यकारिणी में इतना सीनियर मोस्ट व्यक्ति नहीं, केवल एक प्रदेश का अध्यक्ष होते उसको कार्यभार दे दिया बिना किसी को पूछे बिचारे, क्योंकि उन्होंने ये सोचा था कि तो जैसे मेरे मामा चलाते थे तो मेरे मामा मुझे दे गए, रजिस्ट्री कर गए, अब मैं भी किसी को बना सकता हूं।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
जबकि ऐसा नहीं होता है।
जी।
समाज की रिक्वायरमेंट क्या है, समाज किसको चाहता है, तो वो चीज भी हमको देखनी जरूरी है। तो ओनली कार्यभार दिया, अध्यक्ष नहीं बनाया।
जी।
एज ए ऑफिस सिटिंग, लैंग्वेज में भी लिखा गया था ऑफिस सिटिंग।
ठीक। हम्म।
ऑफिशियल हम तो मिनिस्ट्री में रहे, हम सिस्टम समझते हैं।
जी।
ऑफिस सिटिंग का लैंग्वेज दिया, वो भी एक शासन में काम किए हुए हैं।
हम्म।
और उसके बाद में यहां से कहानी शुरुआत हुई।
जी।
उसके बाद क्या होता है, जब फिल इन the blanks था राष्ट्रीय अध्यक्ष का, क्योंकि वो कार्यवाहक थे, अध्यक्ष बनाना था, हमारी राष्ट्रीय कार्यकारिणी के पदाधिकारी और कुछ फाउंडर मेंबर सबके साथ चर्चा हुई, जो इस संस्था के फाउंडर मेंबर है, चाहे गुजरात के मुकेश भाई हों और भी लोग हैं, मैं खुद स्वयं हूं, तो सभी से पदाधिकारी, सेक्रेटरी या जो भी बड़े पदाधिकारी, सबके साथ तय होकर के उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव कराने की आवश्यकता है।
हम्म।
और आवश्यकता ही नहीं, नितांत आवश्यकता है, क्योंकि कुछ लोग इसको गलत तरीके पे, गलत ढर्रे पे ले जाना चाहते हैं।
जी।
तो तुरंत इस कोरोना काल के बीच में ही तीस मई को पुष्कर के अंदर एक अधिवेशन बुलाया गया।
अच्छा।
और तीस मई को, उनकी तेईस अप्रैल को निधन हुआ था, तीस मई को कोरोना काल के अंदर पुष्कर में अधिवेशन बुलाया एसडीएम से अनुमति लेके, और एक स्वतंत्र व्यक्ति जो उस समय किसी पद पर ना होकर के पूर्व विधायक राजस्थान के गोपीचंद गुर्जर, उनको एक चुनाव अधिकारी नियुक्त किया।
जी। जी।
चुनाव अधिकारी नियुक्त करने के बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव की प्रोसीडिंग करवाई पुष्कर के अंदर, पुष्कर ब्रह्मा जी के मंदिर के पीछे ही अपनी गुजर धर्मशाला सत्ताईस बीघा उसी के स्थान में ये कार्यक्रम हुआ और वहाँ राष्ट्रीय अध्यक्ष की, क्योंकि वरिष्ठ कार्यकारी अध्यक्ष दीपक पाटिल ही थे, तो उनको बुला करके उनका राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए मनोनयन किया गया। और उनके साथ में जो भी दो तीन मेन पदाधिकारी थे वो भी घोषणा उस दिन कर दी थी और साथ में अपना आगे की रणनीति कार्रवाई उस दिन से चालू कर दी थी। और जिन लोगों ने वो असफल प्रयास किया था कार्यवाहक करने वाला है कुछ भी, वो गिने चुने एक दो जिन्होंने इस संस्था का दुरुपयोग भी किया है और इस संस्था को अपनी घर की बैठक समझा है। जैसे गाँव में चौपाल बैठक होती है ना, ये तो मेरी बैठक है साहब, यहाँ की बैठक में तो मैं ही हुक्का पीऊँगा बैठ के और कोई दूसरा कोई नहीं आए। इस तरह का काम करने का प्रयास किया। धरातल पर क्या काम हो रहा है समाज में, उससे उनका कोई ताल्लुकात नहीं दूर दूर तक। बहुत मतलब पूरी टीम अभी प्रदेश और राष्ट्र की पूरी कार्यकारिणी बन चुकी है और पूरी कार्यकारिणी की जो सूची है वो भी हमारी जो रजिस्ट्रार कार्यालय दिल्ली में है वहाँ हमारी जमा हो चुकी और जमा की उन्होंने हमको रिसीव्ड दे करके हमारा प्रॉपर सब कुछ काम विधि सम्मत हो चुका है। वो केवल और केवल कुछ लोग जो गलत नीति का काम कर रहे हैं वो एक गुजर भवन का एक कमरा घेर के बैठे हैं, क्योंकि गुजर भवन में एक कमरे से अगर गुजर भवन का नाम महासभा है तो महासभा वो होगी, अदर देन बाकी महासभा तो समाज की पूरी डायस इस दीपक पुरुषोत्तम पाटिल के नेतृत्व में 120 की स्पीड से पूरे देश के अंदर काम कर रही है।
चलिए, आपकी समिति तो बन गई, आपके मेंबर्स भी बन गए, आपकी प्लानिंग क्या है समाज के लिए? अब गुर्जर महासभा किस तरह से काम करने जा रही है भविष्य में?
हमारी जो प्लान की बात है, हमारे दीपक पाटिल उन्हीं के बेटे हैं जो पीके अन्ना पाटिल हैं। पीके अन्ना पाटिल इस महासभा के 32 साल अध्यक्ष रहे। उनके नेतृत्व में जो स्वर्णिम काम करने का सौभाग्य हमें मिला हमारी समाज को, उसी नीति रीति पर, बल्कि उससे भी उन्होंने तो जो बहुत बेहतर से बेहतर किया, बल्कि उससे एक कदम और एक चीज हमने बढ़ाई है कि अभी हमने उनके टाइम पर पुरुष प्रधान तो थी महासभा, लेकिन अब महिला प्रधान भी हो गई है।
अच्छा।
क्योंकि एक गाड़ी के दो पहिए हैं अमित भाई, अगर दोनों पहिए बराबर के नहीं जुड़ेंगे तो समाज का उत्थान नहीं हो सकता है।
जी।
पुरुष वर्ग तो काम कर रहे थे जिले लेवल पे, तहसील लेवल पे, लेकिन महिला नहीं कर रही थी।
जी।
लेकिन सौभाग्य से मुझे सौभाग्य जब से मिला राष्ट्रीय महासचिव संगठन के रूप में, तो मैंने महिला की इकाई भी इस स्पीड से करी है कि 50 परसेंट पे पुरुष बैठे हैं तो 50 परसेंट पदों पर महिला बैठी है। और महिला इतनी स्पीड से काम कर रही है, उनकी बड़ा इंटरेस्ट, बड़ी उत्सुकता है कि पहली बार हमको पुरुष प्रधान की तरह से देश कहते थे, अब हमको महिला प्रधान भी होने का काम हमारी गुर्जर महासभा कर रही है कि महिला बहनें भी हमारे संगठन में बराबर एड़ी से एड़ी मिला के अपना काम करने का काम कर रही हैं। और उसमें हमारी सबसे बड़ी चीज़ शिक्षा, समाज की कुरीतियाँ। राजस्थान और मध्य प्रदेश में हमारी नुक्ता प्रथा पूरी तरह बंद हो गई। हमारे डिसीजन हरिगिरी महाराज एक हमारे मध्य प्रदेश और राजस्थान में बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, आपको अनवरत पता है, आपसे बेहतर कोई पता नहीं, क्योंकि आप तो मीडिया के आदमी है, समाज का पूरा चौथा स्तंभ में आते हो, इसलिए आपको सब पता है। उस बात को मानते हुए हमारे मध्य प्रदेश राजस्थान में नियम हो गया, नुक्ता दहेज प्रथा भी हमने बंद कर दी, तीन आइटम चाहे सोने के केवल तीन आइटम बनाएँगे, इस तरह का किया है। हम उनको तो मान ही रहे थे, इधर हमारी राजस्थान सरकार ने भी नुक्ता प्रथा का बाकायदा कानून ला दिया। ये बड़ी खुशी की बात है।
इसी तरह की रीति नीति को हम दूसरे प्रदेशों में लेना चाहते हैं कि दहेज प्रथा और जो ये कुरीतियाँ और जो बाल विवाह और ये आपकी दहेज, ये जो नुक्ता प्रथा जो होती थी भोजन, मृत्यु मृत्यु भोज जिसको कहते हैं, वो कुछ राज्यों में तेरहवीं के नाम से करते हैं उत्तर प्रदेश में। तो उन चीज़ों पर हमारा फोकस है। और समाज के लिए हम क्या कर सकते हैं अच्छी लाइन पर, क्योंकि हमारे साथ अभी बड़ी बड़ी डिग्निटी और ऐसे पदाधिकारी जुड़े हैं, पहली बार हमने यंग ब्लड को जगह तरजीह ज़्यादा दी है, क्योंकि काम युवा जोश करती है। आशीर्वाद बुज़ुर्गों का भी चाहिए। तो हमने बुज़ुर्गों को आशीर्वाद के लिए रखा है, लेकिन टीम युवा बनाई है, जितने प्रदेशों के अध्यक्ष हैं, एनर्जेटिक युवा व्यक्तित्व के धनी हैं और सब साधन संपन्न हैं, इस लेवल के संपन्न हैं कि अगर किसी समाज को अगर किसी दिन भगवान की दया से कोई ऐसा सोचे, बहुत बड़े लोग वो शिक्षा की बात करते, ये करते, वो करते, लेकिन वास्तविकता में अगर किसी दिन मौका लगेगा तो ऐसा कुछ काम करने की हमारी सोच है कि हम गुर्जर समाज के लिए वास्तव में कुछ ऐसा करके दें जो आज तक कभी इससे पहले हुआ नहीं है। केवल बातें हुई हैं, उनके माध्यम से मंच हुए हैं, फंडा इकट्ठा हुआ है, लेकिन उसका एग्जीक्यूट धरातल पर नहीं हुआ है। वो करने का हमारा इस लाइन पर तैयारी है और हमारे पदाधिकारी जो संपन्न हैं, जो समाज के नाम पर अपना दान देना चाहते हैं, वो हमसे कह रहे हैं कि साहब हम गुर्जर महासभा के बैनर तले मेडिकल यूनिवर्सिटी बनाएँ गुर्जर समाज के लिए, समाज की कुरीतियों को मिटाने का काम करें और समाज की शिक्षा पर फोकस करें और स्पेशल हम बालिका शिक्षा पर करें, क्योंकि बालकों के लिए तो हम बरसों से करते सुनते आ रहे हैं, लेकिन स्पेशल और हम पहली शुरुआत हमारे घर से कर रहे हैं कि हमने बालकों के छात्रावास राजस्थान के जिले जिले में तहसील स्तर पर है, लेकिन बालिकाओं के छात्रावास नाम मात्र के थे, अब उनकी संख्या हमारे यहाँ बढ़ने चालू हो गई है। हम आने वाले समय में हमारे राजस्थान की जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो जल्दी ही हमारे बालिका छात्रावास राजस्थान की राजधानी जयपुर में बनाने जा रहे हैं।
जी। अच्छा ये तो हुई महासभा की बात। आप आरएसएस सर्विस में भी रह चुके हैं जी।
राजस्थान सचिवालय सर्विस, आरएसएस से कोई समझेगा, कोई आरएसएस के तो नहीं है।
<laughs> नहीं नहीं मतलब नहीं नहीं ठीक।
आप उसका डेफिनेशन कर दो पूरा।
नहीं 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 राजस्थान सचिवालय सर्विसेज में आप रह चुके हैं।
सचिवालय सेवा, यस सर,
इसके अलावा आप समाज सेवा करने के लिए अखिल भारत गुर्जर महासभा से 18 साल से जुड़े हुए हैं।
जुड़े हैं जी।
अब अगला टारगेट क्या है? क्या कहीं राजनीतिक महत्वाकांक्षाएँ भी हैं?
देखिए, मैं आपको कहता हूँ, मैं हमेशा कहता हूँ, आप मेरा सोशल मीडिया से अकाउंट से भी देखेंगे, मैं कहता हूँ राजनीति भी एक समाज के विकास की की है और राजनीतिक की के बगैर हमारी समाज का भला नहीं हो सकता है।
बिल्कुल। जी।
जिन कौमों की राजनीति में जितनी भागीदारी या जिनकी उतनी बड़ी वहाँ पकड़ रही है, समाज वही आगे बढ़े हैं। राजनीति क्यों नहीं होनी चाहिए?
नहीं बिल्कुल।
राजनीति में बिल्कुल आगे बढ़ने चाहिए, लेकिन जिस व्यक्ति को राजनीति में सक्षम है, राजनीति करने लायक है, योग्य है, उसको राजनीति करनी चाहिए। जो समाज सेवा का काम करना चाहता है वो समाज सेवा करनी चाहिए। जो पढ़ाई में कंपटीशन देके ऑफिसर बनना चाहता है उसको ऑफिसर। जिस व्यक्ति जिस काम के लिए निमित्त है और जिस काम में उसकी पारंगत है, जिसमें योग्यता है, वो उस फील्ड में जरूर आगे बढ़ना चाहिए। और मैंने शासन में काम किया, राजनीतिक और शासन दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। शासन में काम रह के मैंने मुख्यमंत्री और कैबिनेट मंत्रियों के साथ पंद्रह साल इस प्रदेश के शासन में काम किया, कर्मचारी यूनियन छत्तीस बिरादरी का काम किया। तो उन सब चीज़ों में मुझे ये देखने को मिला कि मेरी कौम का अधिकारी अगर बैठा है, मेरी कौम का व्यक्ति राजनीति में बैठा है, तो मेरे कौम के अधिकारी का भी भला होगा, मेरे कौम के अधिकारी को भी अच्छी पोस्ट मिलेगी।
अगर मेरी कौम का व्यक्ति उसका अच्छा व्यक्ति है, अच्छे व्यक्तित्व का धनी है, जिसकी संपन्नता है और क्वालिटी है और जो शासन में काम करने का तरीका जानता है। लोग तो बहुत आ जाते हैं राजनीति में भी, लेकिन राजनीति में काम करने की उसको नॉलेज होनी चाहिए कि मुझे इस कान से इस कान को पता नहीं लगे कि मैं जातिवाद भी नहीं कर रहा और किस तरह से अपने व्यक्ति को लाभान्वित कर रहा हूँ। ये क्वालिटी भी हर इंसान के अंदर नहीं होती, क्योंकि कई बेचारे एमएलए बन जाते हैं लेकिन उनको पाँच साल सचिवालय की गलियाँ घूमने में ही पता नहीं निकल जाते हैं। उनको सचिवालय के विभाग को पता नहीं लगता कि फ़ाइल कहाँ से पुटअप होती है और कहाँ तक जाती है और किस तरह से निकलती है। वो चीज़ भी सीखने में कईयों को पाँच पाँच दस दस साल निकल जाते हैं। तो ऐसा व्यक्ति, सक्षम व्यक्ति अगर बन के आता है, सक्षम व्यक्ति कोई भी हो, मैं भी हो सकता हूँ और कोई भी हो सकता है, लेकिन उसके साथ साथ जो व्यक्ति समाज की जो जाजम है उससे बड़ा जिस दिन किसी अपने आप को सोच लेता है, चाहे वो किसी भी शिखर पर बैठा है, चाहे वो राजनीति में है, चाहे वो शासन में है, चाहे किसी भी व्यवस्था में है, चाहे वो किसने ही बड़े शिखर पर बैठा है, जो अपनी कौम से बड़ा अपने आप को जिस दिन समझ लेता है उस दिन से उसकी उल्टी गिनती शुरू हो जाती है। और मैं मेरी कौम की जाजम को सबसे बड़ी चीज़ समझता हूँ। मुझे राजनीति में ज़िंदगी में कुछ करे या ना करूँ, लेकिन इसकी मैं नया इतिहास और आयाम लिखने की इस रणनीति पर गुर्जर महासभा का राष्ट्रीय महासचिव संगठन के नाते देश में काम कर रहा हूँ। और मेरी यही सोच है, मेरे नसीब में होगी तो हो सकता है राजनीति में जाना, अगर कोई ऐसा टर्निंग पॉइंट आएगा तो वो अलग बात है, लेकिन मैं इस संगठन के साथ मेरे जुनून से, मेरे जोश से और मेरी ईमानदारी से काम कर रहा हूं। पूरे देश में संगठन की टीम खड़ी हो गई। अभी सदस्यता नाम की भी एक रुपया किसी प्रदेश से मैंने किसी संगठन के पदाधिकारी से नहीं लिया है, जबकि ऐसे ऐसे संपन्न लोग हैं जो करोड़ों रुपए फंड इस संस्था के लिए दे सकते हैं, जो जिनको मैंने आज जोड़ा है, जो समाज का भला करने के लिए जोड़ा है। मैंने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए। बच्चू सिंह बैंसला अपने जेब से लेटर भी नियुक्ति करता है तो एक रुपया मेरे जेब से टाइप का भी पैसा खर्च होता है, लेटर हेड बनाने का खर्चा होता है, मैं वो मैं करता हूँ। एक रुपया किसी पदाधिकारी से हिंदुस्तान में लिया हो, एक व्यक्ति कह दे तो अमित भाई जीवन में उस दिन मेरा आखिरी दिन होगा।
चलिए, आपने बहुत सारी चीज़ों पर बात की। अब एक आखिरी संदेश समाज की युवा पीढ़ी के लिए, गुर्जर समाज के लिए जो आप देना चाहें हमारे दर्शकों को।
जी, मैं Gurjar News के सभी माध्यम से समस्त देश के युवा साथियों को, युवा शक्ति को खास तौर से, क्योंकि उनको कोई भी कार्य करें हो, जोश के साथ होश में काम रह के करेंगे तो उनकी तरक्की को कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि जोश में हमारी कम्युनिटी के लोग की कोई कमी नहीं है। हमारी कौम का हिंदुस्तान में स्वर्णिम इतिहास है, इसको दबाने का कुछ अथक प्रयास किए गए, लेकिन हमारा इतिहास इतना स्वर्णिम इतिहास है अमित भाई जिसको कोई दबा नहीं सकता है, क्योंकि उसके आज भी निशान और नमूने छूटे हुए हैं जिनकी वजह से उनके इतिहास को कोई रोक नहीं सकता है। और युवा साथियों को इस बात को ध्यान रखना चाहिए कि जिस कौम, स्वर्णिम इतिहास कौम के जो बच्चे हैं, उनको अपने जोश के साथ होश में काम करके अपनी एक देश में अपनी एक पहचान बनानी चाहिए, अपनी समझदारी से अपना नाम बढ़ाना चाहिए। जो शिक्षा और क्षेत्र में शासन में जाना चाहते हैं उनको अपनी केवल पढ़ाई पे फोकस करना चाहिए, और जो राजनीति में जाना चाहते हैं, जिस व्यक्ति को एक मिशन तय करना चाहिए, एक लाइन तय करोगे तो आपकी तरक्की होगी। और आपका ध्यान जब अगर भटकेगा कि मैं पढ़ाई भी कर लूँ, मैं नौकरी भी कर लूँ और मैं राजनीति भी कर लूँ, वो नहीं हो सकता है। हमको लक्ष्य एक बनाना चाहिए। शासन में जाना है तो हम केवल उसी लाइन पर काम करें, हमें राजनीति में जाना है तो उसी लाइन पर काम करें, हमें समाज सेवा का काम करना है तो समाज की लाइन भी मजबूती से उठाना है, उसमें कहीं आपका टर्निंग पॉइंट आता है तो आप ज्वाइन करिए, उससे समाज का भला करने का काम करिए और समाज को पूरी तरह से सिर पर रख के काम करिए। तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि आपको ना तो कोई सरकार की ताकत, ना कोई राजनीतिक दल की ताकत कि आपके कौम के इतिहास को दबाने का अथक प्रयास करेगी। ये कौम का इतिहास इतना बड़ा इतिहास है कि देश में हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने माननीय जो राम मंदिर का फैसला सुनाया है वो भी गुर्जर प्रतिहार वंश के द्वारा बनाया गया था। उससे बड़ा इतिहास मेरी कौम का किसी दुनिया में नहीं हो सकता, क्योंकि लोग कहते हैं कि राम के हम वंशज हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि गुर्जर से बड़ा वंशज कौन है जिसके प्रतिहार वंश के आधार पर ये राम मंदिर का निर्णय आया है, क्योंकि उन्हीं के नमूने मिले थे जो अंश पाए गए थे भगवान राम के मंदिर के, और वो अंश किसने बनवाए थे? गुर्जरों ने, क्योंकि गुर्जरों की कोई आस्था जुड़ाव नहीं होता अगर भगवान श्री राम में, तो वो क्यों मंदिर बनाने की सोचते उस, उस शताब्दी के टाइम पे। इसलिए आपको लक्ष्य तय करना है कि मुझे क्या करना चाहिए, और मिशन अपना ईमानदारी से अगर हम किसी ट्रैक पर चढ़ के अगर पटरी पर चलेंगे तो वो ऊंचाई बड़ी से बड़ी इमारत पर चढ़ने में मेरी कौम के किसी व्यक्ति को, मेरे बच्चे को, युवा जोश को कभी कभी पीछे मुड़ के नहीं देखना पड़ेगा। और इसी ऐसी तरह इसी सोच के साथ काम करें, ये मेरा युवाओं को संदेश है।
Gurjars News से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
राम राम जी, नमस्कार, धन्यवाद।